दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ ये super tasty, super easy anguri rasmalai की रेसिपी। आज की इस अंगूरी रसमलाई को हम सूजी से बनाने वाले हैं। वैसे जो अंगूरी रसमलाई होती है वो छेना से बनती है, लेकिन एक बार आप ये सूजी से बनी हुई अंगूरी रसमलाई को ट्राई करें, आपको ये बहुत पसंद आएगी और इसके पीछे हमें कोई ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी होती है। तो चलो बनाते हैं इसको फटाफट से। सबसे पहले एक पैन में डालेंगे एक चम्मच घी। घी को हम इस पैन में अच्छे से फैला लेंगे क्योंकि अभी हम इसमें सूजी को रोस्ट करने वाले हैं। तो मैंने यहाँ पर एक कप सूजी ले ली है। अब मेजरमेंट के लिए आप घर की कोई एक कटोरी ले लीजिएगा तो आपके लिए बड़ा ही आसान हो जाएगा। अब आपने सूजी को लो फ्लेम पे ही रोस्ट करना है और यहाँ पर आपने अंगूरी रसमलाई को बनाने के लिए बारीक वाली सूजी का ही यूज़ करना है। अगर आपके पास बारीक वाली सूजी नहीं है ना तो आप इसे एक बार मिक्सर ग्राइंडर में पीस लीजिए, फिर आप यहाँ पर इसका यूज़ करिएगा। तो लो फ्लेम पे आप इसे कम से कम सात से आठ मिनट तक अच्छे से रोस्ट करें, जब तक इसका कच्चापन दूर ना हो जाए। जब सूजी अच्छे से रोस्ट हो जाए उसके बाद आप इसमें डालेंगे एक कप दूध। दूध को आपने पार्टीशन में ही डालना है ताकि मिक्स करने में आसानी हो और जो भी इसमें ऐसे लम्ब्स जैसे बनेंगे इन्हें हम इजीली हैंडल भी कर लें। जब आप दूध को इसमें डालें उसके बाद आप गैस की फ्लेम को हाई कर दें और फिर आप इसे यहाँ पर लगातार मिक्स करते रहें। तो आप जब इसे लगातार मिक्स करते रहेंगे तो आप देखेंगे कि सूजी ने दूध को अच्छे से ऑब्जर्व कर लिया है। तो इसी टाइम पे मैं यहाँ पर डालने वाली हूँ तीन चम्मच चीनी। चीनी डालने से क्या होगा, एक तो ये फूले फूले बनेंगे और क्योंकि ये सूजी के बन रहे हैं तो अंदर तक इसमें मीठापन रहे, इसलिए मैं यहाँ पर इसमें पहले ही तीन चम्मच सूजी डाल रही हूँ। फिर हमने इसको ऐसे ही हाई फ्लेम पर लगातार चलाते रहना है। तो ऐसे ही इसको लगातार चलाते चलाते हम देखेंगे कि ये पैन को छोड़ने लग गया है और इकट्ठा होना शुरू हो चुका है। तो हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे जल्दी से एक प्लेट में निकाल लेते हैं ताकि ये जल्दी से ठंडा हो जाए। हमने इसको ज़्यादा ठंडा नहीं करना है, बस इतना ठंडा कि हम इसे हाथ से टच कर सकें। तो मैंने इसे प्लेट में फैला लिया है ताकि जल्दी से ये ठंडा हो जाए। जब तक ये ठंडा हो रहा है तब तक आप सभी लोग इस वीडियो को लाइक कर लें और जिसने अभी तक Rastogi Kitchen को सब्सक्राइब नहीं किया है वो भी Rastogi Kitchen को सब्सक्राइब करें। अब एक कढ़ाई में डालेंगे हम आधा लीटर दूध। दूध यहाँ पर आप कोई सा भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर जो घर में गाय का दूध आता है उसी को यूज़ किया है। अब यहाँ पर मैं जो दूध ले रही हूँ वो पहले से उबला हुआ है, तो इसी टाइम पे मैं यहाँ पर येलो फूड कलर ऐड कर रही हूँ। अगर आपके पास केसर के धागे हों तो आप वो यहाँ पर डाल लीजिएगा फूड कलर की बजाय। मेरे पास नहीं था इसलिए मैंने यहाँ पर फूड कलर ऐड कर लिया है। अब जो नॉर्मल हमारे घर की चम्मच होती है उससे मैंने तीन चम्मच यहाँ पर चीनी डाल दी है। मीठा आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा रख सकते हैं, जैसा आपको पसंद हो। चीनी को पिघलने तक का वेट करेंगे, इसमें एक उबाल लाएंगे, उसके बाद हम गैस की फ्लेम को लो कर देंगे। तो इसे हम ऐसे ही पकने के लिए छोड़ देते हैं और यहाँ इसको देखते हैं ये ठंडा हो चुका है।
इतना कि हम इसे हाथ से टच कर सकें। तो अभी हम इसको हाथों से अच्छे से मसल मसल के सॉफ्ट कर लेते हैं, क्योंकि अगर आप ऐसे ही डायरेक्ट बनाओगे ना तो फिर वो टूटने लगेंगे और जब आप उन्हें पकाओगे तो वो फट जाएँगे ईज़िली। तो अगर आप ऐसे पहले ही इसको मसल लें, उसके बाद इसकी बॉल्स बनाओगे तो बहुत ही बढ़िया आपकी बॉल्स बनेंगी और बिल्कुल भी वो टूटेंगी नहीं। तो देखिए ऐसे ही मैंने इसका आटा लगा लिया है। अब छोटा सा पोर्शन आपने ऐसे लेना है और इसकी आपने ऐसी छोटी-छोटी बॉल्स बना के रेडी करनी है। ध्यान रखिएगा बहुत छोटी-छोटी बनाएं, जितनी मैंने बनाई है कोशिश करें इससे भी छोटी बनाएं, क्योंकि ये ज़्यादा नहीं फूलती हैं, बस थोड़ी सी बड़ी होती हैं। लेकिन हम जब छेना की अंगूरी रसमलाई बनाते हैं तो अपने साइज़ से डबल ट्रिपल हो जाती हैं, लेकिन ये भी बढ़ेंगी बस थोड़ा बहुत, इसलिए हमने वहाँ पर स्टार्टिंग में इसमें चीनी ऐड करी थी ताकि ये फूल जाए। अब आपने ऐसी इसकी छोटी-छोटी बॉल्स बना के रेडी करनी है, छोटी-छोटी इसलिए ताकि ये अंदर तक पके। अगर बड़ी-बड़ी बना दोगे तो ये अंदर तक पकेंगी नहीं। तो ये इसका की पॉइंट है जो आपने याद रखना है। आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है ये। मैंने सारे आटे के ऐसे बना दिए हैं। अब जो हमने साइड में दूध रखा था उसमें भी अच्छा सा उबाल आ चुका था और लो फ्लेम पे मैंने इसको पकाया था, तो अपनी क्वांटिटी से ये थोड़ा सा कम हो चुका है। हमने ज़्यादा तो कम नहीं करना है उसे, क्योंकि इन रसमलाई को हम डायरेक्टली इसमें पकाने वाले हैं। हाँ, हमें इसके लिए कोई चाशनी नहीं बनानी है, डायरेक्टली ही इसमें बनाएंगे। तो देखो है ना बहुत ईजी, आपको कोई चाशनी नहीं बनानी है, कोई ज़्यादा मेहनत भी नहीं करनी पड़ी आपको इसके लिए। तो एक एक करके इसमें अंगूरी बॉल्स आप डाल लीजिए और सिर्फ दो मिनट के लिए इसे हाई फ्लेम पे पकाएं। और जब ये हाई फ्लेम पे अच्छे से पक जाए, एक बार इसको हल्का हल्के हाथों से चला लीजिए ताकि वो टूटे नहीं। और दो मिनट जब ये अच्छे से पक जाएं, उसके बाद आपने गैस की फ्लेम को लो करना है और तीन मिनट के लिए और इसको पका लेना है। तो पूरा पूरा आपने इसको पाँच से छः मिनट तक पकाना है। उसके बाद गैस की फ्लेम को लो कर दें और इसे आपने रूम टेम्परेचर पे ही ठंडा होने के लिए छोड़ देना है, ताकि जो ये अंगूरी हमारी रसमलाई बन रही है ये दूध को अपने अंदर ऑब्जर्व करें और अंदर तक ये बिल्कुल रसीली बने। कहीं कहीं इस सूजी की अंगूरी रसमलाई को सूजी पीठा भी बोला जाता है, लेकिन मुझे तो ये बिल्कुल अंगूरी रसमलाई की तरह ही लगती है, इसलिए मैं तो इसको अंगूरी रसमलाई ही बोलने वाली हूँ। आप बताइए इसको आपके वहाँ क्या-क्या बोला जाता है। देखो गैस की फ्लेम ऑफ कर दी है और पूरे तीन घंटे बाद अब आप चेक करिए कि ये अच्छे से ठंडा हो चुका है। इस टाइम पे आप देखेंगे इसका कलर भी थोड़ा चेंज हो चुका है पहले से, और जो हमने यहाँ पे इसका साइज़ रखा था वो थोड़ा सा छोटा था, लेकिन चीनी डालने की वजह से ये देखो कितने बढ़िया ये बड़े से हो चुके हैं। तो जैसे जैसे मैंने आपको बताया है वैसे वैसे अगर आप इसको बनाएंगे तो ये बहुत टेस्टी बनेगी। अब ये आप पे डिपेंड करता है कि आप इसे ठंडा ठंडा खाना चाहते हैं या नॉर्मल खाना चाहते हैं, लेकिन होती ये बहुत टेस्टी है। हाँ, ये बात होगी कि छेना से बनी हुई रसमलाई का जैसा तो टेस्ट नहीं आएगा, लेकिन बेकार भी नहीं आएगा। ट्राई करिएगा, बहुत टेस्टी बनती है। जो जो की पॉइंट्स मैंने आपको बताए हैं उनका ध्यान रखें और इसे ट्राई करें। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताएं। आपके कमेंट्स मैं हमेशा पढ़ती हूँ और उनसे मुझे और भी ज़्यादा मोटिवेशन मिलती है वीडियोस को बनाने की। और आप मुझे नए नए आइडियाज़ भी दे सकते हैं कि मैं और क्या नया बनाऊँ। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, happy cooking.